Hello everyone, welcome to Triguna's kitchen. आज हम बनाएंगे चौली बैंगन की सब्जी। झटपट बनने वाली ये सब्जी आप टिफ़िन के लिए भी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम चौली ली है। जो छोटी वाली चौली आती है पतली, उसे छोटे छोटे टुकड़े कर लेना है और जो मोटी साइज़ की होती है उसमें से दाने निकालने हैं। इस तरह से हम सभी चौली को साफ़ कर लेते हैं। आप इसे तपेली, कढ़ाई या कुकर में भी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी है। अब इसमें मैंने एक कप तेल डाल दिया है। तेल गरम होते ही इसमें छः सात मेथी दाने, आधी चम्मच राई और आधी चम्मच जीरा डाल के तड़कने देते हैं। अच्छी तरह से तड़का लग जाए तब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट डालकर अच्छे से मिलाइए। अगर आपको हरी मिर्च पसंद है तो आप यहाँ पर ले सकते हो। यहाँ पर मैंने एक टमाटर लिया है बारीक कटे टुकड़ों में, वो डाल देते हैं। टमाटर थोड़ा गल जाए इसके बाद हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर ली है क्योंकि ये तीखी वाली मिर्च पाउडर है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर ले। अब इसमें चौली डालकर अच्छे से मिक्स कर ले। यहाँ पे मैंने बारीक कटे टुकड़ों में एक बैंगन लिया है। यहाँ पे आप दो या तीन बैंगन भी ले सकते हो। नमक टेस्ट के मुताबिक लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसे ढक्कन से कवर करके मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से पकाना है। अब इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी और बारीक कटा हरा धनिया डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये स्वादिष्ट चौली और बैंगन की सब्जी तैयार है।